Hello guys, root x, root x, root x, root x, root x, root x, is equal to 9, तो x की value क्या होगी, x किसके equal होगा, तो इस type की question को solve out करने के लिए हमें करना क्या है, वह यह complete जो square root है, इसको हटाने के लिए हमें both side square करना पड़ेगा, तो हम जैसे both side square करेंगे, तो ध्यान दीजिएगा, X फिर रूट में X फिर रूट में X फिर से X और फिर से X तो हम यहापर क्या करेंगे इसका whole square करेंगे इदर भी whole square करेंगे और 9 है ना वो पहले से 3 का square तो था ही था और इसका भी हमें यहापर क्या कर देना है square कर देना है अब यह जो square है ना वो इस एक root को यह से cancel कर देगा स्क्वाइर है मैं सा root को cancel कर देता है तो स्क्वाइर और स्क्वाइर root दोनों cancel तो हमारे पास जो value रही वो रही ये वाला जो अक्सा है वो root से बाहर निकल चुका लेकिन अभी भी जो चार अक्सा वो root के अंदर है तो ये पहला अक्स आ गया ये वाला दूसरा अक्स आ गया ये वाला तीसरा और ये वाला चोता यानि फ़र्ष सेकिंड थर्ड और फॉर्थ इज इक्वल टू पावर के उपर पावर होती है न वो मल्टिप्लाई हो जाती है तो यहाँ पर हो गए टू इन्टू टू यानि फॉर त्री की पावर यहाँ पर बन जाएगी फॉर इस रूट को हटाने के लिए में एक बार फिर से बोट साइड स्कॉयर करना पड़ेगा और बोट साइड हम स्कॉयर करेंगे तो अक्स रूट यहीं पर कर दें इसका स्कॉयर यह लो हम यहीं पर स्कॉयर कर देंगे इसका ठीक है तो इस स्कॉयर से क्या होगा कि यह रूट तो कटेगा यह कटेगा पर इस स्कॉयर के लिए यह जो अक्स हो फिरी बेटा था ना इसका क्या हो जाएगा यहापर होल स्कॉयर हो जाएगा यह वाला जो X है, इसको ही square मिलेगा तो यह थो हो जाएगा X square और इस square से यह जो root है न वो क्या हो जाएगा कट जाएगा, यह कटेगा तो यह जो एक ax है न यह वाला यह फिर हो जाएगा, और अनदर 1, 2, 3 3X च्की root के अनदर रह पाएँगे और उधर पावर के उपर पावर है तो multiply जाएगी 4 2 8 3 की पावर हो जाएगी 8 बाहर की तरह अक्स की पावर 2 और अक्स इनको अबन multiply करेंगे अक्स की पावर 3 root x root x root x is equal to 3 की पावर 8 इस root को अठाने के लिए हम एक बार फिर से इसका square करना होगा तो स्क्वायर करेंगे हम complete का बोट साइड इधर भी स्क्वायर करेंगे और उधर भी स्क्वायर करेंगे तो इस स्क्वायर से क्या होगा इसको पावर जो तीन है यह स्क्वायर इसका भी है और यह स्क्वायर इसको भी क्योंगे अपर multiply का sign है तो यहां पर बन जाएगी अक्स root x root x is equal to 3 की power 8 को 2 से multiply एक रो 16 फिर x की power 6 और 1 x की power हो जाएगी 7 x की power 7 root x root x is equal to 3 की power 16 इस root को अठाने के लिए में एक बार फिर से both side square करना होगा और हम both side इसका square करेंगे इस तरह से तो square इसको मिलेगा तो 7 2 जा कितने हो जाएगे 14 x की power 14 into इस square से यह वाला root cancel हो जाएगा तो x अब सिर्व एक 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 से ना वो root के अंदर रह पाएगा equal to 3 की power 16 को 2 से multiply कर लो 32 ठीक है x की power 14 और x की power 1 multiply में है तो x की power यह अपर हो जाएगी 15 और यह वाला root में ही बेटा हुआ है बीबी is equal to 3 की power 32 इस root को अठाने के लिए हमें एक वार फिर से both side square करना पड़ेगा तो हमने both side फिर स्क्वार कर दिया इस square से इसकी power 15 है power के उपर power multiply हो जाएगी तो 15 to 2 कितने हो जाएगे 30 और इस square से root cancel तो यह हो जाएगा अक्स 32 को 2 से multiply करेंगे तो 3 की power हो जाएगी 64 अक्स की power 30 और 1 यह आपर तो यह add हो जाएगे न तो 30 और 1 31 अक्स की power 31 is equal to 3 की power 64 हमें अक्स की value पूचे गई थी तो हम both side power को 1 upon 31 से multiply कर देंगे यानि power में 1 upon 31 दे देंगे इस 1 upon 31 और यह 31 cancel तो यहाँ रहेगा अक्स अक्स is equal to 3 की power कितने हो जाएगे 16 बन जा 16 upon 31 तो यहाँ से अक्स की यह वाली value निकल करके आ जाएगी क्यूशन अच्छे से समझ में आया हो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक और शेर जरूर कर देना चैनल पर पहली बार आयो तो चैनल को सब्सक्राइब भी कर लेना